So welcome dear students to NDA maths classes by DB sir. तो बच्चों आज की इस क्लास में हम करने जा रहे हैं सेट थ्योरी का पूरा complete lecture for your NDA exam. वैसे ही आपको मालूम ही है बहुत सारे चैप्टर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं अभी तक और सर्कल्स तक तो हम कंप्लीट हो चुका है। एंड स्टार्टिंग के दो चैप्टर्स हमारे set theory and relation and functions ये कवर नहीं हुए थे, तो पहले इनको हम कंप्लीट करते हैं और various tricks and approaches we have already discussed और आगे फ्यूचर में भी आपको काफ़ी सारे videos मिलते रहेंगे। काफ़ी सारे चैप्टर्स हैं जहाँ पे हमने ट्रिक्स वगैरह भी डिस्कस करने हैं जिनको समराइज करूँगा। वैसे डिस्कस तो मैंने काफ़ी सारे चैप्टर्स में ऑलरेडी जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस होते हैं वीडियो सॉल्यूशंस में तो प्रोवाइड करा रखे हैं, बट इनको समराइज नहीं किया, तो इनको मैं समराइज कर दूंगा एक जगह पे जिससे आपको दिक्कत नहीं होगी, आप एक ही जगह पे सारी चीज़ें देख पाएंगे। ओके, तो अभी हम सेट थ्योरी जो स्टार्ट कर रहे हैं तो इसको इतना डिटेल में देखेंगे क्योंकि पहला चैप्टर है, most of the things are very clear. तो यहाँ पर आपको जो लगता है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उनको आप नोट करते रहेंगे क्योंकि काफ़ी सारे पॉइंट्स होंगे जो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और कुछ बच्चे तो ऐसे होंगे जिनको पहली बार वो सारे पॉइंट्स देख रहे होंगे, ठीक है, और बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको सब कुछ मालूम होगा, तो don't worry, लेकिन फिर भी आप देखिए, अगर आपको मालूम है तो well and good, then we will come to the practice questions, then we will see that. Okay, तो अभी स्टार्ट करते हैं सेट थ्योरी से। सेट थ्योरी की जो स्टार्ट होती है वो सेट से पूरा चैप्टर को रिलेटेड है, तो इससे हमें क्लियर होना चाहिए कि सेट क्या होता है उसके बारे में मालूम होना चाहिए। तो हालांकि आप सबको मालूम ही होगा, इसका क्विक रिवीजन कर लेते हैं एक बार। तो सेट की जो डेफिनेशन यहाँ पे लिखी है हमने, डेफिनेशन क्या होती है सेट की? A set is a well defined collection of distinct objects. तो वेल डिफाइंड होना चाहिए पहली बात तो, सुपरिभाषित होनी चाहिए चीज़ें, और कलेक्शन माने क्या होता है आपका समूह, जिनको हम कलेक्ट करके एक समूह बनाते हैं। ऑफ डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स मीन्स अलग अलग ऑब्जेक्ट्स का एक कलेक्शन बनाएंगे और वो कलेक्शन जो है वेल डिफाइंड होना चाहिए। ओके, और इसको डिनोट किया जाता है किससे? बोल्ड और capital letters of English alphabet. जैसे हमने ए लिखा, एक सेट ए, ए लिखा हमने, ए इक्वल टू लिख दिया हमने vowels, vowels of English alphabet. तो आपको मालूम ही है वॉवेल्स जो है इंग्लिश अल्फ़ाबेट में किनको कहा जाता है। तो ये आपका ए जो सेट बनेगा वो बन जाएगा A comma E comma I comma O comma U. तो यही सारे लेटर्स हैं, डिस्टिंक्ट लेटर्स हो गए, ठीक है, और इनको हम वॉवेल्स के नाम से जाते हैं। और ये वेल डिफाइंड क्यों हो गए? क्योंकि हमने इनको एक पर्टिकुलर नाम दे रखा वॉवेल्स। ओके, तो well defined collection of distinct objects is called a set. और सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने लिख दिया है यहाँ पे, ये तो हम स्टार्टिंग का है तो हर किसी को मालूम ही होगा, तो इसको ज़्यादा डिटेल में हम डिस्कस नहीं करते हैं। तो ये क्लियर हो गया आपका। और इसके अंदर जो आपके कॉमास से सेपरेटेड हो रखे हैं, जैसे मैंने ए लिखा, A comma E comma I comma O comma U, ये लिखा मैंने, तो ए ये सारे जो कॉमास से सेपरेटेड ये एलिमेंट्स हो गए, तो मैं लिखूंगा कि A is an element, A belongs to A. ये बिलोंग्स टू का साइन होता है, इसको या आप एलिमेंट से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। इसको बोल सकते हैं element, A is an element of A कहो या ए बिलोंग्स टू ए कहो, बात एक ही है। या हम दूसरा जो एलिमेंट इसका ई है तो हम लिख देंगे E belongs to A, E जो है ए का एक एलिमेंट है, ओके, ए सेट का एक एलिमेंट है। Okay, hope this is clear. तो बिलोंग्स टू का साइन क्लियर होना चाहिए आपका। उसके बाद रिप्रेजेंटेशन ऑफ Sets. तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट क्या होता है आपका, सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए दो तरीके यूज़ किया जाते हैं। वन is roster form, और इसको आप टेबुलेशन फॉर्म भी कहते हैं इसको हम, ओके, रोस्टर और टेबुलेशन फॉर्म भी कहा जाता है या इन्यूमरेशन मेथड भी कहा जाता है इसको। और दूसरा है सेट बिल्डर फॉर्म। तो यहाँ पे रोस्टर फॉर्म में और सेट बिल्डर फॉर्म में क्या है, रोस्टर फॉर्म में हम जो एलिमेंट्स लिखेंगे वो साफ साफ लिखेंगे, क्लियर जो जो एलिमेंट्स हैं डायरेक्टली वो लिखेंगे, फिगर आउट करेंगे, ठीक है। और सेट बिल्डर फॉर्म में लैंग्वेज की फॉर्म में आप उसको कोड करोगे। जैसे मैं यहाँ पे एक एग्जांपल लिखूंगा तो उससे ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। सपोज कीजिए मैंने एक बी सेट लिखा, यहाँ पे लिख दिया वन कॉमा टू, ये मैंने लिखा, ठीक है। और इसी बी सेट को अगर मैं कोडिंग में लिखूँ B equal to x such that, ठीक है, और यहाँ पे लिख दिया x square minus three x plus two equal to zero, ये लिख दिया मैंने, ठीक। तो यहाँ पर आपका क्लियर है कि x जो है, ये x जो है b का एक एलिमेंट है, और x कहाँ से आएगा, जब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे उसके जो जीरोज आएंगे वही इस b set के एलिमेंट्स होंगे। तो जाहिर सी बात है जो यहाँ पे हमने रोस्टर फॉर्म में वन कॉमा टू लिखा है और यहाँ पे सेट बिल्डर फॉर्म में हमने थोड़ा कोडिंग वर्ड लैंग्वेज का यूज़ करके ऐसे लिखा, तो ये दोनों आपके सेम है। ये यहाँ पे इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को मैं सॉल्व करूँगा तो x square minus three x plus two equal to zero को सॉल्व करूँगा तो यहाँ से मेरे पास आएगा x minus two x minus one equal to zero, और यहाँ से जो x की वैल्यूज आएंगी टू और दूसरी वैल्यू आ जाएगी वन। That means इसको हम आगे चल के आपका ये रोस्टर फॉर्म में वन कॉमा टू ही लिखा जाएगा। ओके, ये है आपका दो मेथड्स, एक तो रोस्टर फॉर्म एंड दूसरा ही सेट बिल्डर फॉर्म। तो ऐसे आप बहुत सारे Sets वगैरह एज्यूम कर सकते हैं। ओके, तो फटाफट कर रहे हैं तो इसको हम इतना डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, ये सारी चीज़ें आपको मालूम है, तभी मैं आपको थोड़ा सा रिवीजन वर्क करवा रहा हूँ इन चीज़ों का। ओके, इसके बाद आते हैं कुछ स्टैंडर्ड Sets, तो उनका भी हम फटाफट एक रिवीजन कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए कुछ स्टैंडर्ड Sets मैंने लिखे हैं, वैसे आपको मालूम है कि इनका रिवीजन हम कर लेते हैं। एन जो कैपिटल लेटर एन है ये किसके लिए यूज़ किया जाता है, नेचुरल नंबर्स के सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो नेचुरल नंबर्स आपको मालूम ही होनी चाहिए, all the counting numbers one two three so on up to infinity. Okay, Z और आई ये इंटीजर्स के लिए यूज़ किया जाता है, जेड और आई का यूज़ दोनों में से किसी का भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इंटीजर्स आपको मालूम ही है, minus two minus one zero one two so on, और पीछे को भी आपका माइनस इन्फिनिटी तक आ जाएगा। उसके बाद जेड प्लस का मतलब और I plus, positive integers that means natural numbers, बातें की one two three four so on ये सारे के सारे नेचुरल नंबर्स को ही आपका पॉजिटिव इंटीजर्स कहा जाता है। ओके, इवन इंटीजर्स का मतलब क्या हो गया, जैसे माइनस फोर लिखा मैंने, फिर माइनस टू लिखा, फिर जीरो लिखा and two four so on, ये सारे आपके क्या हो गए इवन इंटीजर्स। ओके, इनको हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, ई लेटर से रिप्रेजेंट किया जाता है। ऑड को ऑड इंटीजर्स, ऑड इंटीजर्स को ओ से रिप्रेजेंट करेंगे। ऑड क्या होंगे आपको क्लियर हो गया आपका, जैसे माइनस थ्री है, माइनस वन है, एंड उसके बाद आपका प्लस वन आ गया, फिर थ्री आ गया, so on up to infinity, ये चलता रहेगा, इनफाइनाइट सेट है। ओके, उसके बाद डब्लू होल नंबर्स आपको मालूम है, काउंटिंग नंबर्स में अगर जीरो एक एक्स्ट्रा जोड़ दें, वन टू थ्री बाकी सब आपके काउंटिंग नंबर्स आ जाएँ, तो ये आपका सेट बनता है होल नंबर्स, जिसको हम डब्लू से रिप्रेजेंट करते हैं। क्यू का मतलब रेशनल नंबर्स, तो रेशनल नंबर्स आपको मालूम ही है, ऐसे नंबर्स जिनको पी अपॉन क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है, जहाँ क्यू की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए और पी और क्यू क्या होनी चाहिए, इंटीजर्स होनी चाहिए। क्यू जीरो क्या है, non zero rational numbers, non zero rational numbers, ऐसे रेशनल नंबर्स जो जीरो ना हो, मीन्स इसमें सारे के सारे रेशनल नंबर्स आएंगे, केवल जीरो नहीं आएगा बस। क्यू प्लस, क्यू प्लस का मतलब पॉजिटिव रेशनल नंबर्स, क्लियर हो गया। और आर माने रियल नंबर्स, आर माने रियल नंबर्स, तो रियल नंबर्स किससे बनते हैं, रेशनल और इरेशनल नंबर्स को मिला करके रियल नंबर्स का सेट बनता है। That means इसके जो सबसेट्स अगर हम कहें तो दो सबसेट इसके साफ साफ होंगे, एक तो रेशनल नंबर का सेट होगा और दूसरा इरेशनल नंबर का सेट होगा। ओके, आर जीरो का मतलब हो गया नॉन जीरो रियल नंबर्स, तो सारे रियल नंबर्स में अगर जीरो को हम हटा दें तो वो सारा जो सेट बनेगा नंबर का उसको हम नॉन जीरो रियल नंबर्स से जानेंगे, जिसको आर नीचे जड़ पे जीरो से डिनोट किया जाता है। ओके, आर प्लस माने पॉजिटिव रियल नंबर्स, क्लियर है। आर माइनस क्यू माने इरेशनल नंबर्स, तो आर माइनस क्यू का मतलब क्या हुआ, रियल नंबर्स में से हमने क्यू को घटा दिया, मीन्स क्यू को हटा दिया, क्यू माने रेशनल नंबर्स को हटा दिया, तो बचेगा क्या, इरेशनल नंबर, जाहिर सी बात है। और उसके बाद सी कॉम्प्लेक्स नंबर, तो आपको मालूम है complex number chapter a plus iota b या एक्स प्लस आयोटा वाई लिखो, तो कोई भी नंबर इस फॉर्म का जो होगा उसको हम क्या बोलते हैं, complex number, where a and b are real numbers. And उसके बाद सी जीरो आपका क्या हो गया, नॉन जीरो कॉम्प्लेक्स नंबर्स, तो ऐसे कॉम्प्लेक्स नंबर्स जो जीरो ना हो, that means zero, सारे कॉम्प्लेक्स नंबर्स हो गए इसमें, सारे इस सेट में सारे कॉम्प्लेक्स नंबर आएंगे केवल जीरो को छोड़ते हुए। Okay, hope this is clear. तो फटाफट क्विक रिवीजन हमने कर लिया इसका। अब चलते हैं हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेट्स में। अब यहाँ भी हम थोड़ा सा टाइप्स ऑफ सेट्स में क्विक रिवीजन कर लेते हैं। ओके, सबसे पहला क्या है, नल सेट। नल सेट और इसको एम्प्टी सेट भी कहा जाता है या वॉइड सेट भी आप कह सकते हैं, ठीक है। और empty set, E M P T Y, empty set, या इसको वॉइड सेट भी कहा जाता है। ए, ऐसा सेट जिसमें कोई भी एलिमेंट्स ना हो, नंबर ऑफ एलिमेंट्स जीरो हो, ठीक है। तो इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं किससे, या तो हम ये कर्ली ब्रैकेट ऐसे का यूज़ करेंगे, या इसको हम एम्प्टी सेट बोलेंगे, या आप फाई का यूज़ करेंगे, जो साइन है, ये दोनों जो है एम्प्टी सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ होते हैं। या तो आप पहले वाले से रिप्रेजेंट कीजिए एम्प्टी सेट को, इस इसमें कोई भी एलिमेंट्स है ही नहीं, कर्ली ब्रैकेट के अंदर कोई भी एलिमेंट्स नहीं, नंबर ऑफ एलिमेंट्स जीरो हो गए, खाली ये सेट ये, या फाई से इसको डिनोट करोगे। ओके, जैसे हमने एग्जांपल लिया, यहाँ पे लिखा x such that X minus x minus four equal to zero लिखा और यहाँ लिख लिख दिया कि हमने x should be greater than five लिख दिया, ठीक है, और ये इसको कर्ली ब्रैकेट में ढक दिया। अब मैं जाहिर सी बात है अगर अगर मैं यहाँ पे इसको सॉल्व करूँगा, ठीक है, और यहाँ पे सॉल्व करने के x minus four equal to को सॉल्व करूँगा तो x की वैल्यू फोर आएगी, ठीक है। बट यहाँ पे कह रहा है कि कंडीशन भी लिखी हुई कि x should be greater than five, तो भाई x should be greater than five है, that means इस इक्वेशन का सॉल्यूशन तो ऐसा कोई नंबर आएगा ही नहीं जो फाइव से बड़ा हो, it is not possible. That means ये जो आपका सेट बन गया it is equal to five, it is called empty set. तो वैसे आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं यहाँ पे, जैसे x square minus four equal to zero लिखा हमने, एक्स सच that, और यहाँ पे लिख दिया एक्स इज ऑड, ठीक है, ये मैंने एक लिख दिया एग्जाम्पल। तो यहाँ पे देखिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाया, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करके जो उसके सॉल्यूशंस आएंगे या तो प्लस टू आएगा या माइनस टू आएगा, मीन्स केवल दो ही नंबर है जिनको इस पे यहाँ पर रखने पर ये पूरा जो है इक्वेशन सेटिस्फाई होगा, या तो ये माइनस टू से सेटिस्फाई होगा या प्लस टू से सेटिस्फाई होगा। That means इसके सॉल्यूशंस दो ही आ रहे हैं, माइनस टू और टू। बट यहाँ पे लिखा है कि एक्स इज ऑड, तो कोई ऐसा ऑड नंबर तो है ही नहीं, माइनस टू और टू थे इसके सॉल्यूशंस, बट माइनस टू और टू तो ऑड है नहीं, that means ऐसा पॉसिबल ही है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, एम्प्टी सेट। तो it is represented by five. Okay, इसके बाद आया आपका क्या, सिंगलटन सेट। तो सिंगलटन सेट का मतलब क्या हो गया, एक ऐसा सेट जिसमें केवल एक ही एलिमेंट हो, चाहे मैंने टू लिख दिया ऐसे या मैंने ए ए लिख दिया, इस टाइप के जो है सेट सिंगलटन सेट कहलाते हैं, जिसमें एक ही सेट एक ही एलिमेंट हो। ओके, जैसे उसको हमने या तो सेट बिल्डर फॉर्म लिखा x such that x minus two equal to zero लिख दिया। ओके, और यहाँ पे लिख दिया कि एक्स बिलोंग्स टू आर लिख दिया यहाँ। ओके, ठीक है, तो यहाँ से इसको मालूम है कि x minus two को अगर मैं सॉल्व करूँगा इक्वल टू जीरो को तो x की वैल्यू टू आएगी और टू आपका रियल नंबर होता ही है। That means आपका जो ये वाला सेट है इसको हम इसको हम इक्वल कर सकते हैं किसके बराबर, रोस्टर फॉर्म में आपका आ जाएगा two E two, that is singleton set. Okay, तो उसके बाद सबसेट आपको मालूम ही है। सबसेट का मतलब क्या होता है, सपोज कीजिए एक सेट आपका ए, ए के एलिमेंट्स हो गए वन टू थ्री फोर, इसके एलिमेंट्स हो गए, और बी दूसरा सेट है और बी के एलिमेंट्स हो गए सपोज वन टू। ठीक है, अब हमें यहाँ पे क्लियर है कि बी के जो सारे एलिमेंट्स हैं, बी के दो एलिमेंट्स हैं, एक तो वन है दूसरा टू है, ये सारे के सारे एलिमेंट्स जो हैं ए वाले सेट के अंदर मौजूद हैं। तो हम यहाँ पे कहेंगे कि B B is a subset of A. ठीक है, तो B is a subset, subset के लिए साइन का यूज़ आपको मालूम ही है, सबसेट के लिए ये वाला साइन यूज होता है, नीचे में इक्वल टू का साइन भी हम लगाते हैं। ओके, तो B is a subset of A.
ऐसे हम लिख देंगे। ओके, या ऐसा लिखेंगे तो बी इज़ अ, ऐसा लिखेंगे तो ये आपका प्रॉपर सबसेट आ जाता है। फिर इक्वल टू का साइन अगर नीचे में ना लिखा लगाएं तो इसका मतलब होता है proper subset of A. Okay, अगर हम पहले वाले में इक्वल टू का साइन भी लगा रखा that means B is a proper subset of A, sorry B is a subset of A आ जाएगा पहला वाला, और दूसरे वाले को हम बोलेंगे B is a proper subset of A. Okay, hope this is clear. तो किसी भी आ, किसी भी सेट को मीन सबसेट होने के लिए क्या होना चाहिए, उसके सारे एलिमेंट्स दूसरे वाले सेट में होने चाहिए, तभी जा तभी जाके वो वाला सेट दूसरे वाले सेट का क्या बनेगा, सबसेट बनेगा। That is clear. Okay, तो यहाँ से आपको क्लियर होना चाहिए कि सबसेट में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो यही हैं, और बाकी आपको इसको वेन डायग्राम में रिप्रेजेंट करना भी आना चाहिए। तो वेन डायग्राम में आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो जैसे मैंने वेन डायग्राम में बनाया, वेन डायग्राम में सबसे पहले हम क्या बनाते हैं, यूनिवर्सल सेट। ये आपका एक यूनिवर्सल सेट बना जिसको हम रेक्टेंगल से डिनोट करते हैं। ये आपका यूनिवर्सल सेट का हो गया एरिया, ठीक है। इसके अंदर दो सेट हमने बना दिए, ए और बी। तो यहाँ पे सबसेट कौन किसका है, बी जो है, बी जो है ए का सबसेट है, ठीक है। तो ए जो है आपका थोड़ा बड़ा बनेगा, ये आपका ए वाला सेट हो गया, और बी जो है इसके अंदर आ जाएगा, चाहे आप कैसे ही बनाओ इसके अंदर आपका बी आ जाएगा, ठीक है। अगर बी जो है सबसेट है ए का, तो इसको हम इस तरीके से वेन डायग्राम में रिप्रेजेंट करेंगे। Okay, hope this is clear. तो यहाँ से आपका क्लियर हो जाना चाहिए, चीज़ें स्पष्ट होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आता आपका प्रॉपर सबसेट। तो प्रॉपर सबसेट का मतलब क्या हो गया, प्रॉपर सबसेट का मतलब ये हुआ कि आपका, सपोज कीजिए मैंने एग्जांपल के थ्रू बताता हूँ उसको, रिवीजन वैसे आपको मालूम ही होगा। देखिए आप, जैसे मैंने ए लिखा, वन टू लिख दिया, ठीक है, और कुछ इधर सेट्स लिख दिए मैंने, और सेट लिख दिए एक्स वाई और जेड, तीन सेट मैंने और बना दिए यहाँ, ठीक। यहाँ वन बनाया, इसमें मैंने बना दिया टू, और यहाँ बना दिया मैंने वन टू, ठीक है। अब देखिए आपको मालूम है एक्स जो है, एक्स जो है सबसेट है ए का, ठीक है, वाई भी क्या है सबसेट है ए का, और जेड भी क्या है आपका सबसेट है ए का। बट यहाँ पर हम प्रॉपर सबसेट्स की बात करें तो एक्स आपका प्रॉपर सबसेट में आएगा, वाई भी आपका प्रॉपर सबसेट में आएगा, बट जो जेड है, जो जेड है ये आपका प्रॉपर सबसेट नहीं होगा, क्योंकि इसके जो एलिमेंट्स हैं सेम सेम है, ठीक है। तभी हम यहाँ पे जो यूज़ करते हैं साइन, और एक इसमें एलिमेंट एक और सेट आ जाएगा, सपोज करो एक्स वाई जेड, इसको मैं मान लेता हूँ सपोज पी सेट मान लेता हूँ, पी सेट को मैं फाइव से रिप्रेजेंट करता हूँ, तो इसके चार सबसेट बनेंगे, ठीक है। ए सेट के चार सबसेट बने, एक तो सिंग, दो सिंगलटन सेट बने, एक आपका फाइव हो गया नल सेट, और एक आपका जेड बन गया वन कॉमा टू, पूरा पूरा वही सेट, ओके। तो हम यहाँ पे कहेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे कहेंगे X is a proper subset of A. Proper subset of A का मतलब ये वाला साइन के नीचे में इक्वल टू का साइन हम यूज़ नहीं करेंगे। X is a proper subset of A ये लिख दिया हमने, हमने यहाँ पे लिख दिया Y is a proper subset of proper subset of A, और Z is Z is not a proper subset of A, इसको काट के लिख दिया, और P is a proper subset of A, that means phi जो होगा, फाइव भी आपका प्रॉपर सबसेट में काउंट होता है, बट केवल कौन सा काउंट नहीं होता है, जो आपका सेम जो सेट है मीन्स वन कॉमा टू ए में भी था और जेड में भी आपका वन कॉमा टू है और वन कॉमा टू जो है सबसेट है वन कॉमा टू का जो आपका सेट गिवन था but it will not be counted in the proper subset. Okay, अब यहाँ पे नंबर ऑफ सेट्स की अगर हम बात करें, सॉरी नंबर ऑफ सबसेट्स की बात करें, जो थ्री वाला टॉपिक था हमारा, तो number of subsets of a given set A, अगर सेट ए है, सेट ए में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमने लिख दिए यहाँ पे one two three so on, ठीक है। अब इसके एन एलिमेंट्स हो गए, सपोज कीजिए ए के अंदर एल एन एलिमेंट्स होंगे डिफरेंट डिफरेंट। ओके, तो ए के जो टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स बनेंगे वो कितने बनेंगे, two to the power n. इस फॉर्मूले को आप नोट कर, कर लीजिएगा। Total number of subsets of a given set A having n elements will be equal to two to the power n. Okay, और नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट्स कितने बनेंगे फिर, यहाँ से क्लियर हो गया। नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट्स मतलब ए के सारे जितने सबसेट बनेंगे वो तो प्रॉपर सबसेट बनेंगे बनेंगे ए के, बट केवल ए की सबसेट जो है इसका प्रॉपर सबसेट नहीं बनेगा जो कि जो खुद ये होगा, ठीक है। दैट मीन्स नंबर ऑफ, यहाँ पर हमने लिख दिया number of subsets of a set A having n elements. अगर किसी सेट ए में एन एलिमेंट्स हैं तो इसके जो नंबर ऑफ सबसेट्स बनेंगे, नंबर ऑफ सबसेट्स बनेंगे वो बन जाएंगे two to the power n. वैसे ही आपका आ जाएगा number of sub number of subsets, number of subsets of number of proper लिखेंगे यहाँ पर, सबसेट तो हमने लिख ही दिया, नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट्स, तो यहाँ लिख दिया हमने proper subsets of a set A, of a set A containing या हैविंग, कुछ भी लिखो, कंटेनिंग एन एलिमेंट्स, तो कितना हो जाएगा, n elements will be equal to two to the power n, उसमें से एक कम कर देंगे और एक कौन सा माइनस हुआ आपको मालूम ही है, जो खुद वो सेट होता है वही माइनस हो जाएगा, वो कम हो जाएगा, ठीक है। होप दिस इज क्लियर. तो यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप नोट करते रहेंगे साथ साथ में। इसके बाद आता है आपका प्रॉपर सबसेट के बाद आता है इक्वल सेट्स, ठीक है। तो यहाँ पे इक्वल सेट्स जो है, तो नाम से ही क्लियर है आपका इक्वल सेट्स क्या होते हैं, ऐसे सेट्स जिनके जो एलिमेंट सेम होंगे, ठीक है, भले उनका ऑर्डर आगे पीछे हो बट वो आपके इक्वल सेट्स कहलाएंगे, ठीक। तो थोड़ा सा मिटा लेते हैं इसको। ओके, चलते हैं अब इक्वल सेट में। इक्वल सेट देखिए आप, इक्वल सेट का एक एग्जांपल हो, जैसे मैंने लिखा ए कॉमा बी, आपका एक सेट हो गया। ओके, दूसरा सेट हो गया आपका सपोज बी कॉमा ए, तो सेट तो दोनों सेम ही है बट ऑर्डर चेंज है। या मैंने लिखा वन कॉमा टू, वन कॉमा टू लिखा, ये आपका सेट हुआ, ठीक है। फिर मैंने ये एक लिख दिया रोस्टर सेट बिल्डर फॉर्म में, x such that x square minus three x plus two equal to zero, ये लिख दिया, ओके। ये आपने इंक्लोज कर दिया है, तो that means ये दोनों आपके क्या हैं, इक्वल है। एक तो आपका रोस्टर फॉर्म में है वन कॉमा टू हमने जो पहला लिखा है ये आपका रोस्टर फॉर्म में, और दूसरा आपका सेट बिल्डर फॉर्म। अगर इसको सॉल्व करूंगा, इसको सॉल्व करके यही चीज़ आएगी, और इसके जो जीरोज़ आएंगे या रूट्स आएंगे वन और टू ही आएंगे, ठीक है। तो होप this is clear. तो इक्वल Sets आपको मालूम हो गया। पावर सेट, तो पावर सेट का मतलब क्या हो गया, सपोज करो कोई सेट आपको गिवन है ए, ये इसके एलिमेंट्स मैंने ले लिए वन कॉमा टू, बस ज़्यादा एलिमेंट्स नहीं लेते हैं। अब इसके टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स कितने बनेंगे फिर, अब इसके टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स बनेंगे two to the power n, और यहाँ नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, टू हैं, two to the power two, four elements बनेंगे, सॉरी फोर इसके नंबर ऑफ सबसेट्स बनेंगे, ठीक है। तो इसके टोटल सबसेट्स बनेंगे फोर। सबसे पहला सबसेट हो जाएगा इसका फाइव, और दूसरा सबसेट हो जाएगा वन, और तीसरा हो जाएगा आपका टू कर्ली ब्रैकेट में, और चौथा सबसेट हो जाएगा वन कॉमा टू। तो इसके टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स हमने यहाँ पे लिख दिए। अगर इन्हीं सबसेट्स को, को अगर मैं किसी सेट के अंदर इंक्लोज कर दूं, सॉरी किसी कर्ली ब्रैकेट के अंदर इंक्लोज कर दूं, इनका भी सेट बना दूं, ठीक है, ये सबसेट्स का भी अगर मैं सेट बना दूं और ये जो सेट बनेगा उसको ही हम power set of this A कहेंगे, जिसको हम पी ए से डिनोट करते हैं, या हम two to the power A से भी इसको डिनोट कर सकते हैं। पी ए लिखो ब्रैकेट में या two to the power A लिखो, इसका मतलब हो गया power set of A. Okay, तो power set of a given set is the set of the subsets of the given set. Okay, तो क्लियर हो गया। तो सबसे पहले आपका यहाँ पर क्लियर हो चुका है कि कोई भी सेट गिवन होगा तो उसके सारे हम क्या बनाएंगे, पहले सबसेट्स बनाएंगे और उन सारे सबसेट्स से फिर क्या बनाएंगे, एक सेट बनाएंगे। उन सारे सबसेट्स का अगर एक सेट बना देंगे तो वही आपका सेट जो कहलाएगा वो पावर सेट ऑफ ए कहलाया जाएगा, power set of that set कहलाया जाएगा। Okay, hope this is clear. तो यहाँ से पावर सेट आपका क्लियर हो गया। चलते हैं फिर उसके बाद आगे, that is equivalent sets. Okay, तो यहाँ से आपका काफ़ी सारी चीज़ें हमारी अभी तक डिस्कस हो चुकी हैं, हालांकि क्विक रिवीजन आपका ये, तो हम ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे इस इनमें और आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। इसके बाद आ गया इक्विवेलेंट सेट। तो इक्विवेलेंट सेट और इक्वल Sets में थोड़ा सा डिफरेंस है। इक्वल Sets का मतलब तो हो गया सेम एलिमेंट्स भी होने चाहिए और नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी सेम होने चाहिए, ठीक है। बट इक्विवेलेंट का मतलब होता है केवल नंबर ऑफ एलिमेंट्स सेम होने चाहिए। जैसे सपोज कीजिए मैंने ए लिखा वन कॉमा टू लिख दिया और बी लिखा ए कॉमा बी लिख दिया, हालांकि दोनों जो है सेम सेट है नहीं, एक में तो नंबर है दूसरे में अल्फाबेट है, सेम कैसे हो जाएंगे, बट इनके नंबर ऑफ एलिमेंट्स सेम है। ए में कितने एलिमेंट्स हैं, number of elements of A है आपके पास टू और number of elements of B है आपके पास टू, ठीक है। बी में भी दो एलिमेंट्स हैं, that means ये दोनों सेट कहलाए जाएंगे इक्विवेलेंट Sets. ओके, तो यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर होती है, यहाँ से एक टॉपिक आता है कार्डिनल नंबर, कार्डिनलिटी भी कहते हैं, कार्डिनलिटी।
कार्डिनलिटी का मतलब क्या होता है? नंबर ऑफ एलिमेंट्स। कार्डिनलिटी का मतलब होता है नंबर ऑफ एलिमेंट्स, इसको दिमाग में रखिएगा, elements of a given set. Given set, किसी जो आपका गिवन सेट होगा उसमें कितने एलिमेंट्स हैं, उनका संख्या कितनी है, उनके नंबर कितने हैं। ओके, तो यहाँ पे जैसे इक्विवेलेंट सेट हमने लिखा, तो सेट ए की जो कार्डिनलिटी है, हम यहाँ पे number of elements of set A पढ़ रहे हैं, तो उसको हम शॉर्ट में पढ़ सकते हैं cardinality of set A is two and cardinality of set B is two, so cardinality दोनों की इक्वल होगी, that is why they are called equivalent sets. Okay, hope this is clear. तो अब आगे है आपका कौन सा, यूनिवर्सल सेट। तो यूनिवर्सल सेट तो आपका वैसे ही क्लियर हो गया है, यूनिवर्स से ही नाम क्लियर हो जाता है कि ऐसा सेट जिसमें, तो यहाँ पे as with reference to other subsets, ठीक है, मीन्स एक uh, ऐसा यहाँ पे एग्जांपल हम लेंगे। सपोज कीजिए, सपोज मैंने लिखा A one two three four five six seven eight, okay. अब कुछ मैंने यहाँ पे सेट लिख दिए एक्स वाई जेड, चलो तो तीन लिख दिए मैंने यहाँ पे, और देखिए three four five seven eight, X को तो हमने ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया, ओके, वाई को रिप्रेजेंट कर दिया फाइव से, और जेड को रिप्रेजेंट कर दिया हमने टू फाइव सेवन और नाइन, ओके। अब देखिए यहाँ अगर हम सेट ए के दायरे की बात करें, सेट ए के संदर्भ में बात करें, ठीक है, तो x जो है, x एक सबसेट है किसका, ए का, क्लियर कट है। x के जो भी एलिमेंट्स हैं वो ए में मौजूद हैं, that means x is a subset of A, ठीक है। तो x के लिए जो है, x के लिए ए बन जाएगा यूनिवर्सल, सॉरी, ठीक है, x के लिए जो ए बनेगा यूनिवर्सल सेट, ओके। वैसे जो y है, y क्या है, y is also a subset of A, तो y के लिए जो ए बनेगा वो क्या बन जाएगा, यूनिवर्सल सेट, ठीक है, क्योंकि y के जो जो भी एलिमेंट्स हैं वो ए में मौजूद हैं वाली बात हो जाएगी, ठीक है। होप दिस इज क्लियर. तो यहाँ पे जो z है, अब z की बात करें तो z is not a subset, या प्रॉपर सबसेट लिखो या आप सबसेट लिखो, तो सबसेट के लिए तो हमने इक्वल टू का साइन यूज किया था, तो आप यहाँ पे प्रॉपर सबसेट भी लिखे तो बात तो एक ही है, प्रॉपर सबसेट बोलो इसको या सबसेट बोलो। चलो हम सबसेट की बात करें तो इक्वल टू का साइन यहाँ पे लगा देते हैं। Z is not a subset of क्या, ए। Z आपका एक सबसेट नहीं है ए का, दैट मीन्स ए जेड के लिए यूनिवर्सल सेट नहीं होगा, क्योंकि जेड के सारे के सारे एलिमेंट्स जो है ए के अंदर मौजूद नहीं है। यहाँ पे नाइन जो है, नाइन ए में मौजूद नहीं है। तो अब यहाँ पे जो है ए जो है राजा बन चुका है, ए जो है राजा बन गया किन किन के लिए, एक्स और वाई के लिए। मीन्स एक्स के सारे एलिमेंट्स ए के अंदर है और वाई के भी सारे एलिमेंट्स ए के अंदर है। दैट मीन्स ए जो है यहाँ पे यूनिवर्सल सेट का काम करेगा किसके लिए, एक्स और वाई सेट के लिए, but not for set Z. Okay, तो कोई भी छोटे से छोटा सेट भी आपका यूनिवर्सल सेट हो सकता है किसी अदर सेट्स के लिए। ओके, इन कंटेक्स्ट की बात करेंगे हम तो जरूर जब सपोज कभी मैंने एक छोटा सा सेट लिया वन कॉमा टू, इसको बी सेट से डिनोट किया, ठीक है। अब इस इसके कितने सबसेट्स हैं, एक तो फाइव हो गया, दूसरा वन ही वन लिया, तीसरा टू ही टू लिया, उसके बाद वन कॉमा टू लिया, ठीक है। तो इन चारों के लिए ये बी जो है यूनिवर्सल सेट है, बिकॉज फाइव क्या है, सबसेट है बी का, वन सिंगलटन सेट क्या है, सबसेट है बी का, टू भी सबसेट है बी का, और वन कॉमा टू भी सबसेट है बी का। दैट मीन्स इन चारों के लिए बी जो है यूनिवर्सल सेट का काम करेगा। ओके, मीन्स आपका क्लियर हो गया। वैसे आपको ये मालूम ही है ये सारी चीज़ें, आपने जब अगर एनसीईआरटी पढ़ रखी है तो मैं डिटेल में ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। अगर ये सारे पॉइंट्स को अगर डिटेल में करें तो बहुत सारी चीज़ें आगे चल के आती हैं। ओके, तो बेसिक सा रिवीजन है बस ये, ज़्यादा फिर बोलने में कुछ ज़्यादा ही डिटेल में आ जा रही चीज़ें, तो हम यहीं पे इसको स्टॉप करेंगे फिलहाल। अब आगे देखते हैं, दैट इज़ डिसजॉइंट सेट। तो डिसजॉइंट सेट का मतलब क्या होता है, एक दो ऐसे सेट जिनमें कुछ भी कॉमन ना हो, ठीक है। जैसे हमने ए लिखा, ए में लिखा हमने वन कॉमा टू और दूसरा सेट लिया बी और इसके अंदर लिख दिया हमने थ्री कॉमा फोर। अब हमें मालूम है कि ए और बी में कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है। ओके, अगर मैं यहाँ पे कोई दो सेट और बनाऊँ, एक्स बनाऊँ और वाई बनाऊँ, एक्स में लिख दूँ वन कॉमा टू और वाई में लिख दूँ मैं टू कॉमा थ्री, तो यहाँ पे एक्स और वाई जो है डिसजॉइंट सेट नहीं होंगे क्योंकि इनमें कॉमन है कुछ। तो यहाँ पे टू जो है एलिमेंट जो है कॉमन है दोनों में, तो that is why X and Y are not disjoint sets, but A and B are disjoint set because they do not have any common element in them. ठीक है, क्लियर हो गया डिसजॉइंट सेट। और उसके बाद फाइनाइट सेट और इनफाइनाइट सेट तो आपको मालूम ही है। फाइनाइट का मतलब एक ऐसा सेट जिसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स हम काउंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने बहुत सारे फाइनाइट सेट ऑलरेडी बना रखे हैं। यहाँ पे जो यहाँ पे आपका स्क्रीन दिख रहा है, यहाँ पे ए क्या है सबसे, यहाँ पे देखिए आप, ए जो है ये फाइनाइट सेट है, बी इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स आप काउंट कर सकते हो। यहाँ पे जो ए बनाया ये भी आपका फाइनाइट सेट है। एक्स बनाया था हमने यहाँ पे, इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स आप काउंट कर सकते हो, फाइनाइट सेट हो गया। ठीक है, यहाँ हमने जेड बनाया था, फाइनाइट सेट है। ओके, तो जिनके नंबर ऑफ एलिमेंट्स हम काउंट कर सकते हैं उसको बोलते हैं फाइनाइट सेट। ओके, अब ऐसा सेट जिनके नंबर ऑफ एलिमेंट्स को हम काउंट नहीं कर सकते उसको बोलते हैं इनफाइनाइट सेट। जैसे हमने नेचुरल नंबर का सेट अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था एन, तो एन में कितना आ गया वन टू थ्री फोर। अब पता नहीं नेचुरल नंबर तो कहाँ तक जाएंगे, अप टू इन्फिनिटी जाएगा। तो ये आपका नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो है काउंटेबल नहीं, इनको काउंट ही नहीं कर सकते हम। तो ऐसा सेट जिनके नंबर ऑफ एलिमेंट्स को हम काउंट ही नहीं कर सकते हैं तो वो हो जाएगा आपका infinite set. Okay, hope this is clear. तो टाइप्स ऑफ सेट यहाँ पे क्लियर हो गया। अब बढ़ते हैं हम थोड़ा सा ऑपरेशन बिटवीन सेट्स। ओके, अब देखिए आप operation of operation in sets. तो ऑपरेशन आपके तीन होते हैं यहाँ पे सेट्स में, वन इज़ यूनियन, दूसरा इंटरसेक्शन और तीसरा डिफरेंस। तो यूनियन का मतलब क्या होता है? तो यूनियन का मतलब होता है union of two sets A and B is the set of all those elements which are either in A or in B or in both. Means कहने का मतलब क्या हुआ कि set of all those elements which are either in A or in B or in both. Means कहने का मतलब क्या हुआ, मीन्स सपोज कीजिए ए आपका ये हो गया सेट वन टू थ्री और बी सेट हो गया आपका थ्री टू फाइव। ओके, तो ए यूनियन बी का मतलब यहाँ पे स्पष्ट हो गया आपका, आपको मालूम ही है, वैसे ज़्यादा डिटेल में क्या डिस्कस करें हम इसको। A union B equal to one, one आ जाएगा इसमें, टू आ जाएगा, थ्री आ जाएगा और हम क्या लेंगे फाइव। तो हम एक एलिमेंट को फिर दोबारा लिखेंगे, मीन्स ए और बी के एलिमेंट्स को ऐड कर देंगे हम, ठीक है। बट जो कॉमन वाला पार्ट है उसको एक ही बार लिखेंगे। तो ये सारे आपने एलिमेंट्स किए। ए यूनियन बी को हम रिप्रेजेंट करते हैं ए, ये वाला जो साइन है उल्टा यू का थोड़ा सा तिरछा, ए यूनियन बी, ओके, ये साइन यूज़ करते हैं हम इसके लिए। ओके, इसका मतलब जो होता है जनरल जो मीनिंग होती है, इसको हम या तो हम ए प्लस बी से भी प्लस को गोल करेंगे, ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं यूनियन को। ओके, तो यूनियन को डिनोट करने के लिए दो साइन यूज़ होते हैं, या तो आप ये वाला जो कॉमनली यूज़ होता है और ये जो प्लस को अगर हमने इंसर्कल कर दिया तो इसका मतलब भी यूनियन ही होता है, ठीक है। तो ए यूनियन बी का जो सिंबॉलिक मीनिंग होगा आपका, A union B will be equal to X such that X belongs to A और एक्स बिलोंग्स टू बी, ठीक है। ये हम सिंबॉलिक मीनिंग रहता है आपका। और इसको हम अगर वेन डायग्राम में दिखाएं तो वेन डायग्राम में आपका ये यूनिवर्सल सेट हो गया, रेक्टेंगुलर वाला region. A union B, suppose करो ये सेट ए है, दूसरा सेट बी है, तो ये पहला वाला सेट आपका ए है और दूसरा सेट बी हो गया। तो ए यूनियन बी का मतलब पूरा पार्ट हो गया ये जो बन रहा है, ठीक है, पूरा का पूरा ए सेट और बी सेट पूरा मैंने डार्क कर दिया है रेड से, तो ये वाला पार्ट आपका ए यूनियन बी कहलाया जाता है, ठीक है। तो और उसके बाद इंटरसेक्शन की बात करें तो ए इंटरसेक्शन बी का मतलब क्या हो गया, जैसे सपोज करो मैंने एक सेट लिया ए और इसके एलिमेंट लिखे वन टू थ्री, फिर वही एग्जांपल लिया मैंने, और बी लिया आपका टू थ्री फाइव। तो मुझे मालूम है कि यहाँ पे ए और बी में कॉमन एलिमेंट्स कौन से हैं, तो जो कॉमन होंगे, कॉमन एलिमेंट्स का जो सेट बनेगा उसको बोलेंगे intersection of A and B. जैसे यहाँ पे इसके लिए साइन का यूज़ करेंगे हम, उल्टा जो साइन आपका यहाँ पे यूज़ किया गया था इसका जस्ट उल्टा ए इंटरसेक्शन बी ऐसे डिनोट किया जाता है। और इसमें ए इंटरसेक्शन बी में क्या आ जाएगा, फिर कॉमन एलिमेंट्स कौन कौन से ए और बी में, एक तो टू है और दूसरा कौन है थ्री है, तो यहाँ पे टू कॉमा थ्री का जो सेट बनेगा वो आपका ए इंटरसेक्शन बी कहलाया जाएगा। और सिंबॉलिक सिंबॉलिकली इसको आप कैसे डिनोट करेंगे, A intersection B will be written as equal to X such that X belongs to A and X belongs to B. And का साइन यहाँ पे यूज़ होता है और आपने दोनों में डिफरेंस देख लिया। यूनियन में और का यूज़ किया जाता है बीच में, यहाँ पे x belongs to A और x belongs to B, और यहाँ पे क्या यूज़ किया जा रहा है इंटरसेक्शन में, x belongs to A and x belongs to B. Okay, hope this is clear. तो यहाँ पे इंटरसेक्शन और यूनियन वाली बात क्लियर हो गई। और इंटरसेक्शन में अगर हम इसको वेन डायग्राम में रिप्रेजेंट करना चाहें तो इंटरसेक्शन वाले पार्ट को ये ए सेट हो गया, बी सेट हो गया, यूनिवर्सल सेट आपका ये है, एंड इंटरसेक्शन वाला पार्ट ए और बी का पहला सेट सपोज करो ए है, दूसरा सेट बी है, तो इंटरसेक्शन वाला पार्ट इतना ही आएगा बस, ये कॉमन वाला पार्ट, ठीक है। ये इंटरसेक्शन वाला दोनों का कॉमन पार्ट हो गया दोनों सेट का ही। ओके, तो वेन डायग्राम को आपका प्लॉट करना आना चाहिए, आपको रिप्रेजेंट करना हर कोई चीज़ को जो भी दिखाया जाता है उसको यहाँ पे वेन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना आना चाहिए, उससे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपकी आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। ओके, फिर आपके ऑप्शंस वाले क्वेश्चंस तो वैसे ही सॉल्व हो जाएंगे। तो होप this is clear. तो यहाँ पे तीसरा है आपका डिफरेंस। तो डिफरेंस का मतलब क्या हुआ, डिफरेंस बिटवीन सेट्स। तो यहाँ पे डिफरेंस बिटवीन सेट्स का मतलब, थोड़ा सा इसको मिटा लेते हैं, यूनियन डिस्कस हो चुका है एंड इंटरसेक्शन भी हो चुका है और ये हमने रिवाइज कर ही लिया इन चीज़ों को। अब आता है difference, difference between two sets. Suppose कीजिए ए सेट मैंने लिया वन कॉमा टू और बी सेट लिया मैंने, बी सेट लिया <clears throat> two comma three. Okay, अब मैं यहाँ पे ए माइनस बी निकालूंगा, माइनस का मतलब डिफरेंस हो गया है, ए में से बी के एलिमेंट्स को हटा दूंगा। तो ए में से बी के एलिमेंट्स कौन से हैं, ए में बी के कौन से एलिमेंट्स हैं, तो अगर देखा जाए यहाँ पे तो जो कॉमन होगा वही होगा। तो यहाँ टू जो है ए, ए में भी है और बी में भी है, that means ए में से मैंने बी के एलिमेंट को हटाना है, तो बी का कौन सा एलिमेंट है यहाँ पे ए के अंदर, टू है। That means A minus B का मतलब हो जाएगा ए के पास बचेगा केवल टू हटाने पे वन ही वन बचेगा, तो ये ए माइनस बी हो गया। अगर मैं बी माइनस ए करूँगा तो this is called difference of set A from B, ठीक है। तो बी माइनस ए, अब इसकी वैल्यू कितनी आएगी बताइए आप। अब बी में से सेट ए के एलिमेंट्स को हमने हटाने हैं, तो बी में सेट ए का कौन सा एलिमेंट है टू, तो टू हटाऊंगा तो यहाँ क्या बचेगा इसके पास थ्री। तो यहाँ से क्लियर हो गया। तो यहाँ से एक चीज़ और क्लियर हो गई कि ए माइनस बी और बी माइनस ए आपके इक्वल नहीं होते हैं, ठीक है, ये दोनों आपके डिफरेंट आएंगे। ओके, डिफरेंस ऑफ सेट्स आपको मालूम हो चुका है, यहाँ से बेसिक बेसिक सा मालूम होना चाहिए, ठीक है। और इसको हम सिंबॉलिकली लिखते हैं आप, A minus B is written as X such that X belongs to A and X does not belongs to B, ठीक है। एक्स ए में बिलोंग करेगा बट बी में बिलोंग नहीं करेगा। Okay, hope this is clear. तो डिफरेंस ऑफ सेट्स में आपने देख लिया है। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे डिफरेंस ऑफ सेट्स से लेते हुए ए माइनस बी और B minus A and A intersection B, are disjoint sets. तो ये तीनों आपके डिसजॉइंट Sets होंगे, डिसजॉइंट Sets. तो ए माइनस बी वाला जो सेट बनेगा और बी माइनस ए वाला जो सेट बनेगा और ए इंटरसेक्शन बी वाला जो सेट बनेगा, वो सारे के सारे आपके क्या होंगे, डिसजॉइंट। तो आप यहाँ पे क्लियर कट देख सकते हैं, ये आपका ए हो गया, ये बी हो गया, सपोज ए ये पहला वाला है, बी ये वाला है, ठीक है। तो ए माइनस बी का मतलब क्या हुआ, यहाँ पे ए माइनस बी को हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, ये वाला रीजन जो ग्रीन वाला है, ये जो मैंने डार्क कर दिया, ये आपका ए माइनस बी वाला हो गया, ए माइनस बी ये हो गया, ठीक है। अब उसके बाद मैं रेड वाले कलर से इसको रिप्रेजेंट कर देता हूँ, ये वाला रीजन जो हो गया ये हो जाएगा बी माइनस ए वाला रीजन, ठीक है। साफ साफ है, दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो ये डिसजॉइंट होंगे होंगे। और तीसरा वाला जो रीजन है आपका, तीसरा आपका बीच वाला जो पार्ट है कॉमन वाला ए इंटरसेक्शन बी, देखो तीनों सेट आपके अलग अलग है, तीनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से क्लियर है ए माइनस बी और ए इंटरसेक्शन बी और जो आपका बी माइनस ए क्या होंगे, डिसजॉइंट सेट है, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं होगा, no common elements in them. Okay, hope this is clear. तो ये आपका क्लियर हो गया। इसके बाद हम चलते हैं, एक और टॉपिक आपका यहाँ आता आता है, that is symmetric difference of two sets. उसके बाद आता है आपका कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए सेट। तो symmetric difference between two sets एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो NDA के एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है। तो चलते हैं हम सिमेट्रिक, तो फटाफट कर लेते हैं इसको। Symmetric difference, D I double F E R E N C, difference, symmetric differences of two sets, of two sets A and B. Okay, तो इसको हम डिनोट करते हैं ए डेल्टा बी से। Symmetric difference of two sets को हम डिनोट करते हैं ए डेल्टा बी से, मतलब दो सेट ए और बी के जो सिमेट्रिक डिफरेंस अगर हमने निकालना है तो उसको रिप्रेजेंट ऐसे किया जाता है, या हम यहाँ पे इसको रिप्रेजेंट करेंगे ए प्लस बी से भी रिप्रेजेंट आप कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए इसका मतलब होता क्या है यहाँ, सबसे पहली बात यहाँ पे इसका मतलब हो गया आपका A minus B, A minus B, A minus B union हो जाएगा आपका बी माइनस ए। इसी को बोला जाता है symmetric difference of two sets A and B. Okay, A और बी को हम पहले ए में से बी को घटाया, ठीक है, फिर दूसरे में बी में से ए को घटाया, फिर उसका यूनियन कर दिया। तो इसको ग्राफिकली अगर हम प्लॉट करें तो ये आपका ए सेट हो गया पहला वाला, दूसरा बी सेट हो गया, ए माइनस बी आपका ये वाला एरिया हो गया, ये वाला रीजन, ए माइनस बी ये हो गया और बी माइनस ए ये वाला रीजन हो गया जो दूसरी तरफ मैंने डार्क किया। तो ये दोनों मिला करके आपका क्या बन जाएगा, A minus B union B minus A. Okay, hope this is clear. तो यहाँ से आपका क्लियर हो जाना चाहिए। इसको डिनोट करने के लिए हम इस साइन का दोनों में से कोई भी साइन आप यूज़ कर सकते हो। This is called symmetric differences of two sets A and B. Okay, बाकी इसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं कुछ आगे चल के हम पढ़ेंगे, नंबर ऑफ एलिमेंट्स वाली, कार्डिनलिटी वाली प्रॉपर्टी लास्ट में देखते हैं अभी। उसके बाद एक और टॉपिक यहाँ पे आपका आता है कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट। तो कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट इसका भी रिवीजन कर लेते हैं। कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट, ठीक है, सपोज कीजिए आपका ए है वन कॉमा टू और बी हो गया आपका three comma four comma five. ठीक है, तो और उसके बाद एक मैं यू ले लेता हूँ, यूनिवर्सल सेट लेता हूँ इनके लिए, one two three four five six seven eight, ये यूनिवर्सल सेट हो गया दोनों के लिए, आप क्लियर है। तो यहाँ से अगर हम कॉम्प्लीमेंट की बात करें तो कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है ए के ऊपर हमने सी लिखा या ए के ऊपर डैश कर दिया, इसका मतलब ए कॉम्प्लीमेंट हो गया। दोनों का मतलब मीनिंग सेम ही है, A complement A complement. Means A complement का मतलब क्या हुआ, ऐसा एलिमेंट जो यूनिवर्सल सेट में होना चाहिए बट ए में नहीं होना चाहिए। ए कॉम्प्लीमेंट का मतलब ये हुआ कि ऐसे एलिमेंट्स जो ए में ना हो, ए में नहीं होने चाहिए बट किसमें होने चाहिए, यू में होने चाहिए। तो इसमें से हम इसको ऐसा भी पढ़ सकते हैं, A complement can be written as U minus A भी पढ़ा जा सकता है। यू में से किसको हटा देंगे हम, ए के सारे एलिमेंट्स को हटा देंगे। तो कौन कौन से बचे भी बताइए। अगर ए कॉम्प्लीमेंट की बात करूंगा तो यू में से अगर मैं ए को माइनस करूंगा, ए के एलिमेंट्स को हटाऊंगा तो क्या बचेगा हमारे पास, three four five six seven eight so on. Okay, ये आपका ए कॉम्प्लीमेंट हो गया। Okay, hope this is clear. तो वैसे बी कॉम्प्लीमेंट की बात की तो बी में, बी का मतलब, बी कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या हो गया, you minus B. तो you minus B माने बी के एलिमेंट्स को हटा दो यू, यू में से, तो यू में से थ्री फोर फाइव हटा दो, आप क्या बचा फिर one two six seven eight, ये आ जाएंगे आपके। ओके, अगर इसको हम वेन डायग्राम में रिप्रेजेंट करें तो वेन डायग्राम में अगर हम रिप्रेजेंट करें, सपोज करो मैं यहाँ पे ये आपका यूनिवर्सल सेट हो गया और ए कॉमा ए और बी आपके क्या हैं, इनमें कुछ कॉमन नहीं है तो ए एक तरफ बना दिया, बी एक तरफ बना दिया, क्योंकि दोनों में कुछ कॉमन तो है नहीं है, तो इंटरसेक्शन वाला पार्ट तो कुछ आएगा नहीं। तो ए सेट ये हो गया पहला वाला, दूसरा बी सेट हो गया, दोनों के एलिमेंट्स जो है डिफरेंट डिफरेंट है, कुछ भी इंटरसेक्शन नहीं है, मीन्स कुछ भी कॉमन नहीं है दोनों का। ओके, और उसके बाद ए कॉम्प्लीमेंट को हम डिनोट करेंगे यहाँ से। ए कॉम्प्लीमेंट को डिनोट करने के लिए क्या करेंगे हम, ए को हटाते हुए पूरे वाले डार्क को, ये पूरा हमारा शेडेड हो जाएगा, केवल ए ही ए यहाँ पे जो है बिना शेडेड बचेगा। ठीक है, तो ए को हटा दिया हमने यूनिवर्सल सेट में से। ठीक है, तो बाकी ये वाला पार्ट हमारा ए कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, इसके अंदर ये पूरा बी के बी एलिमेंट बी वाला सेट पूरा पूरा आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है। वैसे बी कॉम्प्लीमेंट की बात करूँ तो बी को बी के अलावा सब डार्क कर देंगे आप, तो वो आपका बी कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। Okay, hope this is clear. तो इसको सिंबॉलिकली कैसे लिखा जाता है, आप यहाँ पे A complement can be written as x such that x belongs to U, x आपका यू का एलिमेंट तो बनेगा, and x does not belong to A. U के अंदर होना चाहिए बट ए के अंदर नहीं होना चाहिए। वही वाली बात हो गई हमने कि यू में से हमने क्या किया, ए के एलिमेंट्स को हटा दिया, माइनस कर दिया। Okay, hope this is clear. तो कॉम्प्लीमेंट वाला भी पार्ट क्लियर हो गया, बहुत सारे पॉइंट्स हमारे अभी भी रिवाइज हो चुके हैं और कुछ इंपॉर्टेंट लॉज हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं अभी।
तो देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट लॉज, उसके बाद काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं जो आपने इधर नोट करने हैं, इनको मैं फटाफट एक बार लिख देता हूँ पूरा को पूरा, उसके बाद फिर टोटल एक साथ डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स, कुछ इंपॉर्टेंट जो आपके हैं वो मैं आपको नीचे बताऊंगा अभी क्या आपने याद करना है यहाँ पे। वैसे जो स्टार्टिंग के तो वैसे आपको याद हो जाएंगे बिकॉज ये तो सेल्फ अंडरस्टूड है स्टार्टिंग स्टार्टिंग के, जैसे आइडेम्पोटेंट लॉज हैं आपके, आइडेंटिटी लॉज है, कॉम्पिटेटिव लॉज है, एसोसिएटिव लॉज है, तो ये तो वैसे ही आपको दिमाग में वैसे ही फिट होने चाहिए क्योंकि देखते ही आपको मालूम चल जाएगा, आपको याद करने की जरूरत ही नहीं है इनको। तो कुछ पॉइंट्स यहाँ पे जिनको याद करना होगा वहाँ पे मैं आपको इंडिकेट करूँगा। तो पहले स्टार्ट करते हैं पहले से ही। आइडेम्पोटेंट लॉज क्या होते हैं, जैसे पहला आपका लॉ है ए का यूनियन करेंगे ए के साथ, जाहिर सी बात है ए ही आएगा। फिर इसका सेकेंड लॉ है कि ए का इंटरसेक्शन करेंगे ए के साथ तो ए ही आएगा, जाहिर सी बात है। दो अगर सेम आपके सेट हैं उनका इंटरसेक्ट करने पे पूरा का पूरा सेट ही आ जाएगा। आइडेंटिटी लॉज में पहला आ जाता है ए का यूनियन करूंगा एम्प्टी सेट के साथ, फाई के साथ ए ही आएगा, जाहिर सी बात है। ए इंटरसेक्शन फाई क्या आ जाएगा आपका, फाई क्लियर कट है। A union U, A union U, A union universal set, तो यूनिवर्सल सेट ही आएगा, जाहिर सी बात है। और A intersection U universal set, तो क्या आएगा आपका, ए ही आएगा। ये तो कॉमन सेंस वाली बातें हैं, ये तो आपके दिमाग में तुरंत आ जानी चाहिए ये सारी चीज़ें अगर आपने सेट चैप्टर अच्छे से कर रखा है। ओके, कम्यूटेटिव लॉ, यूनियन में आपका इसमें कम्यूटेटिव होता है, ए यूनियन बी लिखो या बी यूनियन ए लिखो, बात एक ही है, दोनों का रिजल्ट सेम आएगा। वैसे इंटरसेक्शन भी आपका कम्यूटेटिव होता है, जो ऑपरेशन होता है A intersection B is always equal to B intersection A. और एसोसिएटिव ये जो आपका है एसोसिएटिव यूनियन और जो आपका इंटरसेक्शन है, ये दोनों आपके एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को फॉलो करते हैं। तो A union B union C किया हमने, पहला ऑपरेशन बी यूनियन सी किया, फिर ए के साथ यूनियन किया, तो रिजल्ट तब भी सेम आएगा अगर हम ए यूनियन बी पहले कर दें और उसके बाद उसके सी के साथ यूनियन बाद में करें। Okay, in the same manner A intersection intersection वाला आप, आपका यहाँ क्लियर हो जाना चाहिए। ओके, तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टीज इंपॉर्टेंट है, इनको दिमाग पर रखिएगा आप, important properties for your exam. तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज यहाँ पे है, A union B intersection C क्या बना देखिए आप, ए यूनियन बी यूनियन का जो है डिस्ट्रीब्यूशन हो गया दोनों जगह पे, पहले तो यूनियन का डिस्ट्रीब्यूशन बी के साथ हुआ ए यूनियन बी, फिर बीच में जो आपका साइन था इंटरसेक्शन का हमने यहाँ लिखा है, फिर ए यूनियन सी। तो वैसे ही आपका ए इंटरसेक्शन का भी डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है यहाँ पे, A intersection B union C है, तो इंटरसेक्शन का जो डिस्ट्रीब्यूशन हुआ पहले बी, बी के साथ हुआ ए इंटरसेक्शन बी, फिर बीच में आपका यूनियन का साइन आपने लिखा और उसके बाद फिर लिखा A inter A intersection C. Okay, तो इन द सेम मैनर यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन नीचे में दो और लिखे हमने, इनको भी आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। A intersection B minus C लिखा है मैंने यहाँ पे, तो ए इंटरसेक्शन बी बीच में आपका माइनस का साइन है डिफरेंस का, और फिर आपका ए इंटरसेक्शन सी आ गया। तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारे प्रॉपर्टीज आपने दिमाग में रखने हैं। ओके, फोर्थ वाला क्या है, A intersection B बी और सी का सिमेट्रिक डिफरेंस हो गया आपका ये। ओके तो ए इंटरसेक्ट ये भी आपका क्या हो जाएगा डिस्ट्रीब्यूटिव, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो जा रहा है। आप देखिए इंटरसेक्शन जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जा रहा है, ए इंटरसेक्शन बी, फिर आपने symmetric difference A intersection C, तो symmetric difference of A intersection B and A intersection C बन चुका है यहाँ। ओके चार के चार तो बहुत इंपॉर्टेंट है वैसे, इनको आप मेमोराइज कर लीजिएगा, इनको नोट कर लीजिएगा आप, ठीक है। इसके बाद अगला जो है पावर सेट के ऊपर है सिक्स वाली जो प्रॉपर्टी यहाँ पे लिखी हुई हमने, तो इसको भी ध्यान लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पावर सेट ऑफ ए और पावर सेट ऑफ बी का जो इंटरसेक्शन होगा वो किसके बराबर होगा, हमेशा power set of A intersection B के बराबर आएगा। तो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी फाइव स्टार इसको लगा दीजिए आप, ठीक है। और दूसरा पावर सेट ऑफ ए का यूनियन करेंगे पावर सेट ऑफ बी के साथ, तो इसका जो रिजल्ट आएगा वो इक्वल नहीं आएगा, इक्वल आ भी सकता है, ठीक है। इज ए सबसेट कहेंगे हम इसको, सबसेट ऑफ क्या, पी ए यूनियन बी, ठीक है। तो subset of P A union B के बराबर आएगा, मीन्स यहाँ इक्वल तो नहीं आएगा, सॉरी इक्वल आपका यहाँ पे आएगा नहीं, क्योंकि पी ए और पी बी का जब हम यूनियन करेंगे, पावर सेट ऑफ ए और पावर सेट बी का यूनियन करेंगे तो वो क्या आएगा हमेशा, it will be a subset of P A union B. तो हो सकता है बाई चांस कभी इक्वल आ जाए, लेकिन हमेशा इक्वल नहीं आएगा, that means ये आपका एक सबसेट बनेगा। ओके, ये पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा। और सेवेंथ वाला जो पॉइंट आपका, किसी भी सेट का कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो वापस वही सेट आ जाता है, मीन्स एक सेट का कॉम्प्लीमेंट निकाला फिर और एक बार कॉम्प्लीमेंट निकाला तो सेट वापस आ जाता है। ये तो आपको मालूम ही होगा, एनसीईआरटी की प्रॉपर्टी है। उसके बाद डी मॉर्गन्स लॉ, ये very important property De Morgan's law, इनको भी आप नोट कर लीजिएगा। यहाँ पे ए यूनियन बी का होल कॉम्प्लीमेंट किसके बराबर होता है, A complement intersection B complement, और ए इंटरसेक्शन बी का होल कॉम्प्लीमेंट किसके बराबर हो जाएगा, ए कॉम्प्लीमेंट, इनका साइन चेंज हो गया, देखिए इंटरसेक्शन से यहाँ इधर जाके यूनियन बन गया और पहले वाले में यूनियन से यहाँ जाके इंटरसेक्शन बन गया। ओके, और यहाँ भी आप देखिए, यहाँ भी साइन चेंज हो रहा है, हालांकि बीच में आपका डिस्ट्रीब्यूशन तो हो रहा है, देखिए ए माइनस बी और फिर ए माइनस सी तो दोनों में है, यहाँ देखिए A minus B A minus C तो है, बट बीच में जो यूनियन का साइन था वो चेंज होकर के क्या बन गया, यहाँ यूनियन की जगह पे आपका बन गया intersection. Okay, in the same manner A minus B intersection C, A minus B भी है, ए माइनस सी भी यहाँ पे है, बट बीच में जो साइन था इनके बीच में वो क्या था, इंटरसेक्शन का साइन था, तो यहाँ पे उस तरफ जो आपने फॉर्मूला बनाया इसका वो क्या बन गया, यूनियन में उल्टा बन गया ये मीन्स, ठीक है, इंटरसेक्शन का यूनियन बन गया इस वाले केस में। तो डिस्ट्रीब्यूशन का ध्यान रखेंगे, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में जो हमने फिफ्थ वाले में पढ़ा था उसमें साइन आपके सेम रह रहे थे, चेंज नहीं हो रहे थे, ठीक है, बट डी मॉर्गन लॉस में साइन वगैरह जो आपका चेंज हो जा रहा है, ठीक है, जो इंटरसेक्शन का साइन है वो यूनियन में कन्वर्ट हो जा रहा है और यूनियन का साइन किसमें कन्वर्ट हो जा रहा है, इंटरसेक्शन में कन्वर्ट हो जा रहा है। तो इसका आप दिमाग पर रखेंगे। और कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हम लास्ट अभी इसमें डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद जो है आपका सेट पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो सारे डिटेल में तो यहाँ पर डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है, बट ये सारे पॉइंट्स आप नोट करेंगे, जब हम प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस की तो आपकी वैसे क्लियर हो जाएंगी। अगर आपने इनको कहीं पे नोट किया होगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी समझने में। ओके, सो इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स लिख देते हैं हम लोग।
ओके, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स मैंने लिखे हुए हैं, इनको आप मेमोराइज कर लीजिएगा अगर आपने अच्छे से सेट्स में जो है अच्छे स्कोर करने हैं, ठीक है। तो पहला रिजल्ट आपको दिख रहा होगा A minus B union B आपका आ जाएगा ए यूनियन बी के बराबर, ठीक है। दूसरा आप देख रहे हैं A minus B intersection B equal to five always, और ए माइनस बी ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, भले ही आप प्रॉपर्टी और याद ना करें तो इसको आप याद करिएगा जरूर। एंड सेवेंथ वाले फोर्थ वाले को भी याद कीजिएगा, it is also important, A minus B equal to B complement, B complement minus A complement, okay. और ये तो आपको वैसे ही क्लियर है, A is equal to A union B intersection A union B का कॉम्प्लीमेंट। एंड सिक्स वाला आपका वैसे ही समझ में आ जाएगा, ए यूनियन बी क्या बना आपका A minus B, B minus A और ए इंटरसेक्शन बी। जैसे कि थोड़ी देर पहले हमने कहा था ये तीनों के तीनों क्या है, डिसजॉइंट सेट है, और तीनों से जब यूनियन करूंगा तो पूरा का पूरा ए यूनियन बी बनेगा, ठीक है। A minus B is equal to B minus A, कभी एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। ए माइनस बी और बी माइनस ए तो इक्वल होते नहीं है, लेकिन कब इक्वल होंगे, तो इफ एंड ओनली इफ जब ए और बी इक्वल होंगे। जब ए और बी इक्वल सेट्स होंगे तभी उसी केस में ए माइनस बी और बी माइनस ए इक्वल बनेगा, ठीक है। और ये भी आप इंपॉर्टेंट ही समझिए, ए माइनस ए में से अगर हम ए माइनस बी को अगर फिर भी उसको हटाएंगे तो क्या बचेगा आपके पास, ए इंटरसेक्शन बी, ओके। और ये आपकी जो कार्डिनलिटी वाला है पार्ट, इसको तो बहुत अच्छे से आप मेमोराइज कीजिएगा क्योंकि ये आपके वर्ड प्रॉब्लम्स में आपके काम आएंगे। तो number of elements of A complement कितना हो जाएगा, एन यू में से ए को घटा दिया है तो सिंपल सा है। ए यूनियन बी है तो आपका एनसीईआरटी का ही फॉर्मूला है, N A plus N B minus A N time sorry number of elements of A intersection B. उसके बाद थर्ड वाले में आपका मालूम ही है, ये भी आपका एनसीईआरटी का ये number of elements of A A union B union C निकालने के लिए हम इतना लंबा सा फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। इसके बाद ये फॉर्मूला आप नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट फार्मूला, क्योंकि यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं तो इसको तो आप नोट ही कर लीजिएगा। Symmetric difference of two sets A and B में कितने एलिमेंट्स होंगे, तो उसके लिए फार्मूला आप अप्लाई करेंगे N A plus N B minus two times N A intersection B, okay. और ये डी मॉर्गन्स वाले फार्मूले तो आप नोट ही कीजिएगा, दो बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी। अगर आपने number of elements of A complement union B complement निकालना है तो उसके लिए आप फार्मूला लगाएंगे N time sorry number of elements of A intersection B का कॉम्प्लीमेंट, ओके, यहाँ कॉम्प्लीमेंट है, इक्वल टू, या तो हम इसको हम यू में से किसको घटा देंगे, ए इंटरसेक्शन बी को घटा देंगे, number of elements of U minus number of number of elements of A intersection B, okay. फिर उसके बाद अगला आपका number of elements of A complement intersection B complement करना है, तो इसको हम कैसे निकालेंगे, इसका डी मॉर्गन्स लॉ यहाँ पे यूज़ कर दिया हमने, and number of elements of A union B का होल कॉम्प्लीमेंट ये निकाल देंगे, या फिर हम इसको फर्दर सॉल्व करें तो ए यूनियन बी का होल कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, उससे अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ाई था कि U minus A union B, तो universal set minus A union B, तो कहानी यहाँ पर साफ से क्लियर हो गई, number of elements of U minus number of elements of A union B, okay. और ये भी आप फॉर्मूला याद ही कर लीजिएगा, number of elements of A minus B equal to N A minus N A intersection B. तो ये सारा बहुत है, डिटेल में हमने डिस्कस नहीं किया है, बट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जितने भी हैं इस चैप्टर से रिलेटेड वो डिस्कस हो चुके हैं। So hope everything is clear. So thank you for today's class and in the next class we'll discuss the questions from Pathfinder book. Okay, so thank you for today's class.